गुंडे, माफिया, अपराधी, लुटेरे, महरवानी करके वजत उत्तर प्रदेश खोड़ करके चले जाएं 20 जुलाई की राद 10 बजे छेड़ खानी के शिकायत के बाद भी कुछ नहीं हुआ साथ लोगों ने मिलकर विक्रम जोशी पर हमला किया और कल ही इसने मा और बेटी दोनों को अपने ट्रैक्टर से रौंद कर मार डाला पूरे उत्तर प्रदेश में गुंडा राज का चेहरा बेनकाब कर दिया है आज राहूल गांदी ने कलेंडर खोल कर मोधी सरकार पर खुला वार किया राहूल गांदी ने खुद की लौंचिंग के लिए राफाल को क्रैश कराने की कुश्चिश की लेकिन न राफाल क्रैश हुआ न राहूल गांदी लौंच हो पाए उतरपदेश के मुखमंतरी योगी अजितेनाथ ने सत्ता में आते ही यूपी के गुंडा राज खतम करने की बात कही थी विकास दूबे का मुद्धा भी खतम नहीं हुआ था कि यूपी से गुंडे राज की एक और घटना सामने आ गए कुछ बदमाशो द्वारप एक पत्रकार को मौत के घाट उतार दिया गया है राजधानी दिली से सटे गाजियाबाद के मेजरनगर इलाके में बदमाशो के हमले में घायल हुए पत्रकार विकरम जोशी की मंगलवार देर रात इलाज के दोरान मौत हो गई विकरम ने बदमाशो के खिलाफ छेट छाट का मुकदमा दर्ज कराया था इसके बाद बदमाशो ने गोली उनके सिर में मारी थी विकरम के साथ उस समय उनकी बेटियां भी मौजूद थी इस मामले में पोलिस ने अब तक 9 अरोपियों को रेस्ट किया है पत्रकार विकरम जोशी के भाई अनिकेज जोशी ने बताया कि विकरम जोशी ने भाँजी के साथ होई छेड़ छाड की घटना की बाबत रिपोर्ट विजे नगर थाने में दर्ज कराई थी जिसके बाद से अरोपी यूवक लगातात धमकी दे रहे थे मुकदमा होने के तीन दिन बाद तक उनकी खिलाफ पुलिस द्वारा कोई भी कारवाई नहीं की गई विजे नगर में विकरम को गोली मारने की लाइब खटना सीसी टीवी में कैद हुई है अजीत उंजम ने इस मुद्धे पर अपने शोओ में अधिक चान करी दी जोद करने पर उनकी भांजी के भाई मतलब उनके भांजे की पिटाई भी की उसके बाद शिकायत की गई एफ आई आर दर्ज नहीं हुई जोशी और रवी में इसी बात को लेकर दूसरी बार जगड़ा हुआ जोशी और रवी मतलब विक्रम जोशी और रवी जो मुख्य गुंडा है जो आरोपी है दोनों की तरफ से भी फिर पुलिस में शिकायत गई शोला का जगड़ा और बीस की राद खटना चार रात मैं तो चार रात मानता हूँ बीस जुलाइ की राद दस बझे छेडखानी के शिकायत के बाद बी कुछ नहीं हुआ रवी और छोटू जो उसका दोस्त था जिसने गोली चलाई साथ लोगों ने मिलकर विक्रम जोशी पर हमला किया प्यांका गांधी वाटरा ने भी ट्वीट कर योगी सरकार पर निशाना साथा है और लिखा कि गाजियाबाद NCR में है यहां कानून विवस्था का ये आलम है तो आप पूरे यूपी में कानून विवस्था के हाल का अंदाजा लगा लीजिए एक पत्रकार को इसलिए गोली मात दी गई क्योंकि उन्होंने भांजी के साथ छेड छाड की तहरीर पुलिस में दी थी इस जंगल राज में कोई भी आमजिन खुद को कैसे सुरक्षित महसूस करेगा के गाजियाबाद में अपनी भांजी के साथ छेड छाड का विरोध कर रहे हमारे एक पत्रकार साथी विक्रम जोशी की निर्मम हत्या ने पूरे उत्रप्रदेश में गुंडा राज का चेहरा बेनकाब कर दिया है जब दिल्ली के रियाष्ट्रिय राजधानी दिल्ली एंसी आर के साथ उत्रप्रदेश के गाजियाबाद में ये हालात हैं तो अंदाजा लगा सकते हैं के यूपी की आदित्यनाथ सरकार में गुंडा राज और जंगल राज किस प्रकार से सर चड़कर बोल रहा है दिवंगत पत्रकार हमारे साथी विक्रम जोशी के परिजनों के साथ तो मैं अपनी संवेदनाए व्यक्त करता हूँ पर क्या ये नहीं दर्शाता के उत्र प्रदेश जहां से प्रदान मंतरी खुद सांसद हैं और जहां राम राज्य की स्थापना करने का वादा कर आदित्यनाथ सत्ता में आये थी राम राज्य तो दूर प्रदेश में व्यापक गुंडा राज भाजब पाईयों ने पैदा कर दिया है अबिसार शर्मा ने न्यूस क्लिकिंग पर अपने शो में यूपी में हुई कुछ और गटनाओ क्या जिकर किया था इस तस्वीर में मा और बेटी जो हैं वो जमीन पर पड़ी हुई है जानते हैं इनका दोश क्या था आज से तीन साल पहले इस बच्ची का जब वो सिर्फ 14 साल की थी उसको अगवा किया गया कथित तोर पर उसका बलातकार किया एक शक्स ने जिसका नाम यश्मीर बताया जाता है और कल ही इसने मा और बेटी दोनों को अपने ट्रैक्टर से रौंद कर मार डाला इस पुलीस ने कुछ नहीं किया आज की तारीख में मा और बेटी दोनों दोनों अब जिन्दा नहीं है पिछले ही हफते लखनाओं में एक मा बेटी ने खुद को लोक भवन के सामने आग लगा दी थी मगर सबसे दुख की बात है कि ये दोनों मा बेटी अमेठी से आई थी इन्हों ने इनके पक्ष में एक बयान आज तक नहीं दिया है उल्टा इन्होंने कॉंग्रिस पर हमला बोला है कि किस तरह से कॉंग्रिस के जो नेता है उन्होंने इन दोनों मा बेटी को उकसाया आत्म हत्या करने के लिए और एक किस बात पर आधारित है उत्तरपदेश पुलीस के बयान पर यूपी की पुलिस पर भी सवाल खड़े हो रहे हैं कि पत्रकार की हत्या के पीछे छेत्रक में सकरिय रेत माफिया और भू माफिया का हाथ है त्रिपाठी ने 14 जून को अपने फेस्बुक प्रोफाइल पर लिखा था कि उनकी एक रिपोर्ट के कारण मशूर भू माफिया के अवायद निर्मान को गिरा दिया गया है उनने कहा था कि इस कारवाई से माफिया गुसा हो गया है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के अनुसार उतरप्रदेश पत्रकारों के लिए सबसे खतरनाक शेत्रों में से एक है खास कर जो लोग रेत माफिया को कवर करने की कोशिश करते हैं यानि कि NGO ने कम से कम पांच हाले घटनाओं को सूचिबद किया था जिसमें पत्रकारों को अवैद रेत खनन या भूमी हत्यानों की गते वीडियों पर रिपोर्टिंग करने के लिए मार दिया गया या फिर उन पर हमला किया गया हो इसके लाबा बात करें तो UAPA के तहट कश्मीर के फोटो जर्नलिस्ट पर मामला भी तरज किया गया था और दूसरी ओर गुजरात के मुखमतरी विजरुपानी पर टिपनी करने को लेकर भी गुजरात में पत्रकारों पर केस तरज हुआ था देश में पत्रकारों का इतना बुरा हाल है और हमारा मेंस्टेम मीडिया कुछ और की करने में लगा है मीडिया में इन मुद्दों पर रिपोर्ट्स तो होती है पर इन मुद्दों पर घंटो डिबेट नहीं होती आप भी देखिए कि हमारा मीडिया किन मुद्दों पर डिबेट करने में लगा हुआ है के लिए रफाल को क्रेश कराने की कोशिश की लेकिन न रफाल क्रेश हुआ न राहूल गांदी लाउंच उपाए हम उमीद करेंगे कि मेंस्रीम मीडिया भी देश में पत्रकारों के साथ हो रही नाइनसाफी पर अपनी अवाज बलंद करेगा और सरकार से सवाल करेगा आज हमारा देश प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में 142 पर है कहीं ऐसा न हो कि हम धीरे धीरे इससे भी नीचे आते चले जाएं